जय माता दी, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, मैंने जो करवा चौथ की छोटी सी पूजा की थी उसमें करवे कैसे फेरते हैं और जब करवे फेरते हैं तो क्या बोलते हैं, चंद्रमा को अर्घ देते हैं तो क्या बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, कार्तिक का महीना चल रहा है और मेरा कार्तिक स्नान चल रहा है। तो सुबह चार बजे की अपनी नहाने धोने के बाद जो भी पूजा होती है वो शालिग्राम जी की, तुलसी की, पथवारी की और जो मंदिर में मैं अपनी डेली की पूजा करती हूँ, कार्तिक महात्म पढ़ती हूँ, तुलसी के पास बैठ कर ही मैं भजन गाती हूँ, वो मेरी पूरी रूटीन वाली पूजा जो कार्तिक के महीने की चल रही है वो मैंने कर ली है। देख रहे हैं आप, दीपक जला दिया है, दूध से हम पथवारी सींचते हैं। तो इस तरह से हमने कार्तिक की मैंने पूजा करी। उसके बाद हर औरत का एक शौक़ होता है, करवा चौथ पर सोलह श्रृंगार करती हैं, महावर लगाती हैं, मेहंदी लगाती हैं और जो जो नए नए तरीके से उनके अपने अपने शौक़ होते हैं वो सभी सोलह श्रृंगार करती हैं। तो उस तरह से पूजा करने के बाद सुबह की और फिर अपने जो ज़रूरी घर के काम होते हैं वो सब सबको अपने अपने काम निपटाने होते हैं। लेडीज़ के पास तो त्यौहार हो कुछ भी हो, अपने घर के बहुत काम होते हैं। उसके बाद में फिर मुझे चौकी सजानी थी, तो आप चाहें चावल से इस तरह से मार लीजिए या फिर आप कैलेंडर लगा करके अपनी चौकी सजा लीजिए, क्योंकि दोपहर को हमारे यहाँ कहानी सुनते हैं तो कहानी सुनने के टाइम पर ही मैं अपनी चौकी सजा लेती हूँ। और जो हम कहानी सुनते हैं, चावल हाथ में लेकर कहानी सुनते हैं, उनको साड़ी के पल्ले या चुन्नी जो हम गले में डालते हैं, सूट पहना हुआ है तो जो भी है उसको हम बांध लेते हैं पल्ले में, क्योंकि वो चावल हमें रात को चंद्र अर्घ देंगे, उस टाइम पे हमें उनको चढ़ाना होता है। तो इस तरह से मैंने कलश की स्थापना भी कर ली है और मैं इसी तरह से ये लोटा रख लेती हूँ कलश स्थापना में। फिर मैंने बनाई है मिट्टी की गौर। हमारे यहाँ जब लड़की विदा होती है, पूजा होती है, तब भी मिट्टी की गौर बनाई जाती है और करवा चौथ का पूजन करते हैं तब भी मिट्टी की गौरा जी बनाई जाती हैं। तो इसे हम गौर कहते हैं। ये गौरा जी बनाई हैं और इनको फिर सोलह श्रृंगार करने के बाद इस तरह से एक कोरे कपड़े में इस तरह से या चुन्नी चुंदरी उड़ा दीजिए, जो भी आपके पास है। चुंदरी ना हो तो आप ऐसे लाल रंग का कोई को, कोरा कपड़ा, लाल पीला, इनको इस तरह से उड़ा दीजिए। तो मैंने अपनी गौरा जी को सजा दिया है, हार पहना दिया है, इत्र चढ़ा दिया है और वो मैंने चौकी पर विराजमान कर दी हैं। तो कैलेंडर भी मैंने, ये तस्वीर है जो मैंने ये भी विराजित कर दी है, गौरा जी विराजित कर दी हैं और अपने सारे कलश, सागर, करवा ये सब मैंने भर कर रख दिए हैं। जो श्रृंगार का सामान और साड़ी सब सारा सामान जो भी है वो सब चौकी पर लगा दिया है। पूजा की तैयारी करने के बाद, अपनी कहानी सुनने के बाद हमारे यहाँ चाय पी लेते हैं। तो साड़ी को निकाल कर दूसरे कपड़े पहन लेते हैं, क्योंकि फिर साड़ी झूठी हो जाती है। तो उसके बाद में फिर अपने घर की खाने की तैयारी हो जाती है। त्यौहार का तो बहुत काम होता है, थोड़ा बीपी लो जैसा हो रहा था और जल्दी जल्दी मुझे करना था। तो मैंने जो भी थोड़ा सा शूट किया था वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। पूरा वीडियो मैंने शूट नहीं किया था, काफ़ी वीकनेस हो रही थी।
अब उसके बाद में खाना तैयार होने के बाद पूजा करेंगे तो गौरा जी की पूजा होगी, गणेश जी की, शिव परिवार की, और जितने भी इसमें वीरमती, उसके भाई, चूड़ी बेचने वाली बनी हुई हैं, कुम्हारन हैं, जो भी इसमें होते हैं, हम सबकी पूजा करते हैं। वट वृक्ष की और सूर्य भगवान की, तारे, चंद्रदेव, जो भी इसमें होते हैं, हमें सबकी पूजा करनी चाहिए, दीप की पूजा करनी चाहिए और हमें कलश की पूजा करनी चाहिए, तो वो सब सारी पूजा करेंगे। और मैं ये सागर रखती हूँ, हमारे यहाँ लड़कियों की जब शादी होती है तो पहली करवा चौथ पे मायके से सागर आता है, तो ये पता नहीं कौन सी धातु का बना हुआ है और बहुत पुराना है ये, तो मैं ये सागर रखती हूँ। इसके ऊपर मैंने ये खांड का करवा रखा हुआ है, मैं ये हर साल ऐसे रखती हूँ और फिर देती हूँ। इसके अंदर मैंने थोड़े चावल रखे हैं और उस पैसे रखे हैं। तो हमारे यहाँ इस तरह से दिया जाता है कि नहीं मुझे नहीं पता, पर मेरी जब से शादी हुई है मैं तब से इतने सालों से ये करवा इस तरह से देती आ रही हूँ। और मैं जल्दी जल्दी पूजा कर रही थी क्योंकि मुझे ये सारा सामान मौसी जी को भेजना था। हमारी मेरी मदर इन लॉ नहीं है तो उनकी छोटी सिस्टर का जाता है ये सामान, वो दूर हैं थोड़ा सा, तो वहाँ से लौट कर भी आना होता है, चंद्रदेव को अर्घ देना होता है। तो ये इसलिए पूजा चल रही है मेरी। और मैंने दूसरा जो करवा लिया था मिट्टी का, उसके ऊपर आठ पूड़ी और लड्डू रखे हुए हैं। तो इस तरह से मैं पूजा करती हूँ। कोई भी हम पूजा करते हैं तो उसमें हम नीचे गेहूँ के दाने हम अपने पूजा में पहले देखते थे कि कलश के पास गेहूँ रखे जाते थे, तो वो कलश स्थापना ज़रूर करनी चाहिए। और उसके बाद में अब ये पूजा करने के बाद मैं करवा फेर रही हूँ। जब करवा फेरते हैं तो बोलते हैं, अधवर खानी करवा ले, सात भैयों की बहन करवा ले, वीरमती करवा ले, अधवर खानी करवा ले। उसने बीच में ही खाना खा लिया था, तो इस तरह से बोलते हैं कि उसके पति को जिंदा करने के लिए उसकी भाभियों ने इस तरह से बोला था कि अधवर खानी करवा ले, सात भैयों की बहन करवा ले, वीरमती तू करवा ले। तो इस तरह से बोला जाता है। हमारे यहाँ सींकें भी नहीं लगाई जाती हैं करवे में, जो और सबके यहाँ लगती हैं, हमारे यहाँ वो नहीं लगाई जाती हैं। तो इस तरह से मैंने अपनी पूजा संपन्न की और उसके बाद चंद्र भगवान का दर्शन करने के लिए इंतज़ार होता है, तो सभी लोगों से मिलना जुलना होता है, सबसे बातचीत होती है, वीडियो कॉलिंग शुरू हो जाती हैं और वो सब होने के बाद फिर चंद्र भगवान का अर्घ देना होता है। तो चंद्र भगवान ने बहुत देर से दर्शन दिए थे, नोएडा में बहुत पॉल्यूशन था। तो उसके बाद जब हम चंद्र देवता को अर्घ देते हैं तो हमारे यहाँ इस तरह से गाया जाता है। एक हाथ में हम जो कहानी वाले चावल होते हैं वो ले लेते हैं बाएं हाथ में, और सीधे हाथ में कलश ले लेते हैं सागर, और फिर बोलते हैं, मैं तो बरती रही हूँ करवा चौथ अर्घ दिए दूधन के, मैंने मांगा अयोध्या को राज पति श्री राम से, मैंने मांगी कौशल्या सी सास ससुरी राजा दशरथ से।
इस तरह से काफ़ी बड़ा है ये भजन, मैं गाऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अगर आप, आप लोग चाहेंगे तो मैं
इस भजन का वीडियो अलग से बना दूँगी आपके।
तरह से हमारी पूजा पूरी हो चुकी है और चंद्रमा को अर्घ भी दे दिया है। आपको हमारी पूजा कैसी लगी, छोटा सा वीडियो क्लिप, तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। ये एक वीडियो जो मैंने बनाया, बहुत प्यारी मेरी व्यूअर्स हैं, उन्होंने बहुत रिक्वेस्ट की थी कि आप अपना वीडियो डालिए, तो उनकी रिक्वेस्ट पर ही मैंने ये वीडियो डाला है। टिल then bye bye, जय माता दी।